हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग यार, good morning, good evening, good night. तो कैसे हैं आप लोग? बढ़िया। ओके, तो आज हमारे Polynomials का चौथा लेक्चर है, ठीक है, और आज के दिन हम पढ़ने वाले हैं अपने रिलेशनशिप के बारे में, zeroes और कोफिशिएंट वाले हमारे लिए, ठीक है। तो हम पढ़ेंगे रिश्ते के बारे में, ठीक है, रिश्तेदारी बनाएंगे, रिश्ते नाते बनाना सीखेंगे आज हम, ठीक है सर। अच्छा, तो ये वो रिलेशनशिप नहीं है, तो पहली बात मुस्कुराना छोड़ दो, ठीक है। दूसरी बात है ना, किसके बारे में रिलेशनशिप पढ़ना, हमें zeroes और coefficients के रिलेशनशिप पढ़ने हैं। अब ये क्या होते हैं, कैसे होते हैं, ठीक है, जरा समझते हैं अपन। तो अगर आपको याद हो तो हमने देखा था कि जब भी हम एक पॉलिनोमियल लेते हैं, ठीक है, तो उस पॉलिनोमियल को जब आप सॉल्व करते हो तो उसके zeroes आते हैं, ठीक है। जैसे मान लो कि आपने इसके अंदर एक नंबर रखा के और के इसका ज़ीरो है, तो के रखने पे ये ज़ीरो आएगा, तो a k is equal to minus b, then k is equal to minus b upon में ए। तो ये रिलेशन है ना, ये zeroes है, क्या है ये, ये है zeroes और ये क्या है, coefficients. तो इनके बीच में ये रिलेशन आ रहा है एक लीनियर पॉलिनोमियल के लिए। तो यही रिलेशनशिप हमें पढ़नी है zeroes और coefficients के बीच में, लीनियर के लिए, क्वाड्रेटिक के लिए और क्यूबिक के लिए, तीनों के लिए अलग अलग। समझ में आ गई? तो इनके zeroes और coefficients इनके बीच में क्या रिश्ता है ना, इनका पवित्र रिश्ता जानेंगे आज हम, ठीक है सर। तो आइए शुरू करते हैं पढ़ाई पवित्र रिश्ते की। तो ये कहानी है 400 साल पुरानी, ठीक है सर, जिसके अंदर हम आपको पवित्र रिश्ते के बारे में बताएंगे, किसके, पॉलिनोमियल के zeroes और coefficients के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं। सो हेडिंग लगाते हैं, हमारा पहला टॉपिक होगा sir linear polynomial. Linear polynomial, ठीक है, लीनियर पॉलिनोमियल। अरे लाइन नहीं खींच रहा, हम जानता हूँ। अब देखो लीनियर पॉलिनोमियल तो हो गया, अब क्या क्या पढ़ना है। तो एक लीनियर पॉलिनोमियल लिया हमने p of x is equal to a x plus b, ठीक है, ये हो गया लीनियर पॉलिनोमियल। अब इसके अंदर मान लीजिए कि इसके zero, alpha, let let alpha be the zero of this polynomial, zero of p of x. तो अल्फा को हमने इसके जीरो मान लिया। तो अगर अल्फा इसका जीरो है, मतलब अगर x की जगह पे अल्फा डाल दें हम, तो ये आइटम जो है जीरो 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 आ जाएगा। तो a alpha is equal to minus b और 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 alpha is equal to minus b upon में ए। तो ये इसके zeroes हैं और ये इसके coefficients हैं, तो इनके बीच में ये रिलेशन आ रहा है। ये किसके लिए आ रहा है, ये हमारे पास आ रहा है एक लीनियर पॉलिनोमियल के लिए। डन। चलो अब लीनियर का रिलेशन हमें समझ में आ गया। हालांकि ये रिलेशन उतना काम भी नहीं आएगा, प्लस ये उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। हमारे लिए जो सबसे मेन रहेगा ना वो होगा क्वाड्रेटिक का।
क्यूबिक वाली चीज़ें भी उतनी नहीं, क्योंकि क्यूबिक वाला जो सिलेबस है वो आपके एनसीईआरटी से रिमूव कर दिया गया है, ठीक है, बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से। बट हालांकि फिर भी ना क्यूबिक एक आध सवाल आ जाते हैं, इसलिए मैं उसे करवा दूंगा, ठीक है। क्यूबिक तो हमें कर ही लेना चाहिए, है ना, बट लीनियर का उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ध्यान रखना, ठीक है। लीनियर के बारे में बस आपको ये चीज़ जाननी है, कुछ बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं है, ध्यान रहेगा आपको। चलो अगला पार्ट देखते हैं। Next part is quadratic equations, quadratic polynomial, quadratic polynomial, quadratic polynomial, ठीक है। आ, इस चीज़ को ऐसे कर लो, इसको वहीं रहने दिया जाए, ठीक है सर, और इसको जो है हटा दिया जाएगा, रहने दो, ये होगा ही नहीं, तैयार नहीं है होने के लिए, ठीक है सर। अच्छा, क्वाड्रेटिक के zeroes के बारे में क्या कहना हमें, क्वाड्रेटिक Relationship क्या होगा, ठीक है। तो मान लीजिए क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है a x square plus b x plus c, a x square plus b x plus c. अच्छा, इसके हमने मान लिए let alpha and beta be the zeros of zeros of p of x. इस पॉलिनोमियल पी ऑफ एक्स के zeroes क्या हैं, अल्फा और बीटा। अल्फा और बीटा अगर इसकी zeroes हैं, इसका मतलब x की वैल्यू जो है अल्फा आएगी और यहाँ पे x की वैल्यू जो है बीटा आएगी, ठीक है। तो जब मैं इसके अंदर है ना, आप अल्फा और बीटा इसके zeroes हैं, जब आप मान लो इसके अंदर आपने इसके zeroes की वैल्यू रखी है ना, तो ये आइटम जो है किसके a x square plus b x plus c जो है इज इक्वल टू जीरो आ जाएगा। आ, ये चीज़ जो है जीरो के इक्वल आ जाएगी। क्यों, कब, जब आपने इसमें वैल्यू जो है जीरो रखोगे आप, जब क्या रखोगे आप, जीरो, क्लियर। इसके जीरो इसमें रखोगे तो इज इक्वल टू जीरो आ जाना चाहिए। अब x is equal to alpha, x equal to beta आ गया। अब एक काम करो, अल्फा को आप इस साइड लेके आओ और बीटा को भी आप इस साइड लेके आओ, तो क्या मिलेगा आपको, हमें मिलेगा, हमें यहाँ पे क्या मिल जाएगा कि x minus alpha is equal to zero और यहाँ मिलेगा x minus beta is equal to zero. दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, जीरो इंटू जीरो कितना आएगा, जीरो आएगा। सो यहाँ से x minus alpha into x minus beta is equal to zero, ये क्या हो जाएगा, x का square, x into x, x का square, x into beta, beta x, है ना, तो ये आ जाएगा आपका माइनस बीटा एक्स। अच्छा, माइनस अल्फा इंटू एक्स क्या आ जाएगा, माइनस अल्फा एक्स, ठीक है, और minus alpha into minus beta क्या आ जाएगा आपका, माइनस माइनस हो जाएगा plus alpha beta is equal to zero. अब इन दोनों में से अगर हम कुछ कॉमन ले लें, देखो दोनों में एक्स है तो हमने एक्स ले लिया कॉमन और माइनस साइन को भी निकाल दिया बाहर, तो क्या हो जाएगा beta plus alpha x plus alpha beta. Done. इन चीज़ों को थोड़ा अगर आप रीअरेंज कर दो तो बीटा प्लस अल्फा को अल्फा प्लस बीटा लिख दो, ठीक है, और x times of alpha into beta है, ऐसे क्यों कर दिया मैंने? क्योंकि ए प्लस बी ज़्यादा अच्छा लगता है बस, और कोई कारण नहीं है, अच्छा लग रहा है इसलिए कर दिया, समझे। अब बी प्लस ए थोड़ी अच्छा लगता है तो, और दूसरी बात कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता ना, दो में तीन जोड़ो चाहे तीन में दो जोड़ो, कोई फ़र्क तो नहीं पड़ता, आंसर पाँच ही आने वाला है, इसलिए आप ये चीज़ों को ऐसे कर सकते हो, बाकी अपने मर्जी से तुम ऐसे कुछ नहीं कर सकते, ठीक है सर। चलो तो ये हो गया, ये हो गया एक इंपॉर्टेंट हमने एक क्वालिटी यहाँ बना। अब आप जरा देखो ध्यान से, ढंग से देखना, ठीक है। हमारे पास एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल था A x square plus b x plus c, और यहाँ पे जो क्वाड्रेटिक तुम्हारे पास आ रहा है, ठीक है, वो कितना आ रहा है, एक्स का स्क्वायर है ना minus alpha plus beta x plus alpha into beta, ठीक है। अब जब आप इनको कंपेयर करोगे, क्या करोगे, कंपेयर है, ठीक है, दोनों को जब आप कंपेयर करोगे तो इनके कोफिशिएंट सेम आने चाहिए, बट आप देखो इसमें एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है वो ए है और यहाँ पे एक्स का जो कोफिशिएंट है वो वन है। तो आपके पास दो रास्ते हैं, या तो आप इस ए को वन बना दो या तो इस वन को आप ए बना दो। तो एक काम करते हैं, हम क्या करेंगे, हम इस ए को जो है वन बना देते हैं। कैसे बनाएंगे ए को वन, आप दोनों साइड जो है ए से डिवाइड कर दो, इसमें ए से आप डिवाइड कर दो, ठीक है। अच्छा, इज इक्वल टू जीरो नहीं लगाए क्या, इज इक्वल टू जीरो है ना, इज इक्वल टू जीरो है ना। तो दोनों साइड हमने क्या किया, हम डिवाइड कर दे रहे हैं किससे, ए से डिवाइड कर दे रहे हैं, ठीक है। तो ये तो जीरो हो जाएगा। अब देखो इससे क्या होगा, ए बाई ए कितना हो जाएगा, ए बाई ए कट के जो है काम, इस चीज़ को हम मिटा देते हैं फिलहाल के लिए, इसकी ज़रूरत नहीं है यहाँ पर, ठीक है। तो ये यहाँ से हट जाएगा, हाँ। तो ए बाई ए कितना हो जाएगा, ये भी मिल जाएगा आपको ए बाई ए एक्स का स्क्वायर प्लस ये क्या हो जाएगा बी बाई ए एक्स, और ये कितना हो जाएगा सी बाई ए, और ये कितना हो जाएगा जीरो। और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे लिखा हुआ है एक्स का square minus alpha plus beta x plus alpha into beta is equal to zero. अब जब आप कंपेयर करेंगे, है ना, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन है तो इसका भी वन है, कोई दिक्कत नहीं है। अब नेक्स्ट में जब आप एक्स का कोफिशिएंट कंपेयर करोगे तो देखो एक्स का कोफिशिएंट यहाँ पे क्या है बी अपॉन में ए, और यहाँ पे क्या है माइनस अल्फा प्लस बीटा। अब ये माइनस एन को आप इधर करो तो कितना हो जाएगा minus b by a is equal to alpha plus beta. ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशन और इस चैप्टर की जान है ये, ठीक है। जैसे तुम्हारी जान होती है ना, ठीक, मतलब देखा होगा तुमने, ठीक है, वैसे इस चैप्टर की जान ये है, समझे। मेन, मेन समझते हो, मेन है ना, पूरे चैप्टर का पूरा का पूरा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला ये है, ठीक है। अल्टीमेट जो है आप ध्यान रखना अल्टीमेटली, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। और ये डायरेक्ट फॉर्मूला पूछा जाता है किसमें, बोर्ड एग्जाम में। बेसिक्स में आपसे ये सवाल पूछा गया था कि सम ऑफ zeroes का formula alpha plus beta is equal to dash dash dash, और ऑप्शन में माइनस बी बाई ए भी था, आपको टिक करके आना पड़ा। एकदम आसान फॉर्मूला, ठीक है। चलो अब अगला क्या करेंगे हम, अगला आप सॉल्व करो अल्फा इंटू बीटा, इसका कांस्टेंट टर्म और इसका कांस्टेंट टर्म क्या है, सी बाई ए, तो दोनों का कांस्टेंट टर्म भी सेम आएगा, तो अल्फा इंटू बीटा क्या आ जाएगा, सी बाई ए आ जाएगा। तो ये आपका दूसरा रिलेशन है, समझे। Alpha plus beta is equal to minus B by A और alpha into beta is equal to C by A. Clear होगा रिलेशन। अब देखो इन चीज़ों को जो अगर मैं ढंग से लिख दूँ, आप लोगों के लिए अरेंज कर दूँ, तो देखो आपको क्या मिलेगा। सबसे पहले आपको ये चीज़ सीखने मिलेगा, है ना, क्या सीखने मिलेगा, सम ऑफ zeroes. आप इसे सम ऑफ zeroes या रूट्स भी लिख सकते हैं, ठीक है, इज इक्वल टू क्या होता है, सम ऑफ zeroes किसे कहते हैं हम, अल्फा प्लस बीटा को सम ऑफ zeroes कहते हैं। ये किसके इक्वल आता है सर, ये आता है माइनस बी अपॉन में ए के इक्वल। अब अगर आपको ध्यान से याद हो तो ए एक्स का square plus B x plus C, है ना, इसके बीच में जो होता है अपना माइनस तो माइनस है, लेकिन बी क्या है, बी जो है एक्स का कोफिशिएंट है, तो यहाँ लिखो coefficient of x, coefficient of x divided by A क्या है sir, coefficient of x square, तो इसको लिखेंगे यहाँ पे coefficient, coefficient of x square, done है। तो ये हो गया आपका एग्जैक्ट प्रॉपर, इस तरीके से आपको लिखना है। नेक्स्ट आपने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था प्रोडक्ट ऑफ zeroes. अब प्रोडक्ट ऑफ zeroes क्या होता है, प्रोडक्ट ऑफ zeroes का मतलब होता है अल्फा इंटू बीटा, और ये आता है आपका सी बाई ए। और सी क्या है, सी देखो आपका कांस्टेंट टर्म है, तो हमने यहाँ लिखा constant term, constant term divide by A क्या है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। याद है कांस्टेंट टर्म को हम एब्सोल्यूट टर्म भी कहते हैं, कोफिशिएंट ऑफ एक्स का स्क्वायर। तो ये दो रिलेशन आपको ध्यान रखना है। सर इनकी ज़रूरत क्या है हमें, देखो इनकी बहुत ज़रूरत है, ठीक है, इनकी ज़रूरत बहुत है, ठीक है। जैसे अगर मैं आपको बताऊं, ठीक है, आपने तो पढ़ा है x square plus b x plus c के लिए, कल जाके अगर आपके पास पॉलिनोमियल आ जाता है कि एक पॉलिनोमियल दे रखा है p of x is equal to p x का square plus q x plus r, तो यहाँ पे अगर आपसे कोई अल्फा प्लस बीटा पूछ ले तो आपको ध्यान होना चाहिए, आप यहाँ माइनस बी बाई ए लिख के नहीं आ सकते, माइनस बी बाई ए लिख के नहीं आ सकते, यहाँ पर क्या लिखना पड़ेगा, एक्स का कोफिशिएंट क्या है, क्यू, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा यहाँ पे माइनस क्यू और डिवाइड बाई पी आ जाएगा। तो ये चीज़ आपको इसलिए काम आएगी। अल्फा इंटू बीटा पूछे तो आप सी बाई ए नहीं लिख सकते, यहाँ पे आपको क्या लिखना पड़ेगा, सी की जगह पे सी क्या है, कांस्टेंट टर्म है, तो कांस्टेंट टर्म कितना है, आर और पी, है ना, तो आर बाई पी इसका आंसर आ जाएगा, आर बाई पी। डन। चलो नेक्स्ट पार्ट आपको क्या करना है, यहाँ तक क्लियर हो गया। अगले पार्ट के लिए, ठीक है, मान लो एक बार एक क्वेश्चन दिया गया था, ठीक है, कि एक पॉलिनोमियल दिया हुआ था p of x is equal to x का square plus a x plus b, और इस पॉलिनोमियल के लिए इस तरीके से कंफ्यूज किया जाता है। इस पॉलिनोमियल के लिए पूछा गया था कि अल्फा प्लस बीटा क्या होगा और अल्फा इंटू बीटा क्या होगा। अब यहाँ पे जिन स्टूडेंट्स ने इसे माइनस बी बाई ए टिक कर दिया और इसे सी बाई ए लिख दिया, उनका रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है, ये रॉन्ग है इस पॉलिनोमियल के लिए। क्यों ये रॉन्ग है, ध्यान से देखना।
आपको ये नहीं ध्यान रखना कि माइनस बी बाई ए होगा, आपको ये ध्यान रखना है कि अल्फा प्लस बीटा में माइनस तो लगाओ और बी, बी एक्चुअल में क्या होता है, बी होता है कोफिशिएंट ऑफ एक्स, तो एक्स का कोफिशिएंट, एक्स का कोफिशिएंट क्या है इस पॉलिनोमियल के अंदर, ए, तो आपको यहाँ पे ए लिखना होगा, ये ध्यान रखना। अपॉन में ए, ए क्या है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स का स्क्वायर, और एक्स का स्क्वायर इसमें कितना है वन, इसका कोफिशिएंट वन है ना, तो यहाँ पे अपॉन में वन आ जाएगा, तो माइनस ए अपॉन वन यानी इसका आंसर माइनस ए आया था इस पॉलिनोमियल का, ठीक है। और इस पॉलिनोमियल में आ देखो अल्फा इंटू बीटा की अगर अपन बात करें तो अल्फा इंटू बीटा होता है C by A, alpha into beta कितना हो जाएगा सी बाई ए। अब सी क्या होता है, देखो सी इसमें ना कांस्टेंट टर्म, और कांस्टेंट टर्म कितना है इसमें बी दिया हुआ है, तो सी की जगह पे बी आ जाएगा, और ए, ए तो दिख रहा है कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर वन है, तो यहाँ पे अपॉन में वन यानी बी बाई वन यानी बी आ जाएगा आपका आंसर। तो इस टाइप के क्वेश्चंस दे सकते हैं कंफ्यूज करने के लिए, ध्यान रखना, क्लियर। चलो so next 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 क्या रिलेशनशिप, अच्छा नेक्स्ट हमें क्यूबिक के बारे में पढ़ना है, ठीक है। तो क्यूबिक का रिलेशनशिप देखो बता दे रहे हैं, क्यूबिक पॉलिनोमियल, क्यूबिक पॉलिनोमियल। अब देखो क्यूबिक के क्या रिलेशन होता है। अब ऑब्वियस सी बात है क्यूबिक है तो क्यूबिक के अंदर तीन जीरोस आएंगे, x is equal to alpha, x is equal to beta and x is equal to gamma, ठीक है। सो ये क्या हो जाएगा, x minus alpha is equal to zero, x minus beta is equal to zero और लास्टली आ जाएगा x minus gamma is equal is equal to zero. तीनों को आप मल्टीप्लाई कर दो तो x minus alpha into x minus beta into x minus gamma is equal to zero. आप जब इनको मल्टीप्लाई करेंगे तब मैं डायरेक्टली ना डायरेक्टली चीज करके बता रहा हूँ क्या रिलेशन आएगा, ठीक है। ये आपको मिलेगा x का cube minus alpha plus beta plus gamma x square plus alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha और यहाँ लग जाएगा x and lastly minus alpha beta gamma, ठीक है। और ये आपका फॉर्मूला यहाँ पे पूरा होगा। डन। चलो ये आपको आप मल्टीप्लाई आपको करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई से थोड़ा लेंदी जाता है और क्योंकि ये टॉपिक जो एनसीईआरटी से हटा दिया गया तो इस चीज़ को मैं पूरा करके नहीं बता रहा, ठीक है सर। हाँ मल्टीप्लाई हालांकि आप कर सकते हो, देखो इसका मल्टीप्लीकेशन आपको याद होगा है ना, इसमें केवल एक्स माइनस गामा से आप मल्टीप्लाई कर देना, आपको रिलेशन मिलेगा। अब जब आप इसको ओरिजिनल से कंपेयर करेंगे, है ना, ओरिजिनल क्या था इसका, याद है क्यूबिक का जनरल इक्वेशन, जनरल फॉर्म क्या होता है ना, a x cube plus b x का square plus c x plus d होता है। अब इसमें काम की चीज़ क्या है सर, काम की चीज़ है ना, इज इक्वल टू जीरो दोनों में आ जाएगा, कर दो यहाँ पे इज इक्वल टू जीरो, अब देखो आपको क्या करना है, इसे जब कोफिशिएंट कंपेयर करोगे तो एक्स क्यूब का कोफिशिएंट यहाँ पे वन है और यहाँ पे ए है, तो अगेन वही बात, या तो इसको वन को ए बना दो या फिर ए को वन बना दो, है ना, वन को ए बनाओ या फिर ए को वन बना दो। तो क्या करेंगे हम, इसके अंदर भी अगेन हमने क्या किया, दोनों साइड ए से डिवाइड कर दिया। ऐसा करने से क्या होगा, देखो ए बाई ए कितना हो जाएगा, एक्स का क्यूब, ये कितना हो जाएगा बी बाई ए एक्स का स्क्वायर, और ये कितना हो जाएगा सी बाई ए एक्स, और ये आ जाएगा आपका डी बाई ए और इज इक्वल टू जीरो। अब जब आप कंपेयर करोगे, ठीक है, अब आपको मिलेंगे रिलेशन, अब मिलेंगे आपको रिलेशंस। देखो पहला क्या मिल रहा है, पहला हमें रिलेशन मिल रहा है कि alpha plus beta plus gamma, इसका कोफिशिएंट दिख रहा है माइनस में है ये, ठीक है, एक काम करो और इज इक्वल टू, तो इसका माइनस इधर आ जाएगा ना, तो क्या मिल रहा है अपने को minus B by A. Second आप देखोगे alpha beta, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha, है ना, ये दिख रहा है कि किसका कोफिशिएंट है, एक्स का, एक्स का कोफिशिएंट ये है, तो इसमें एक्स का कोफिशिएंट क्या है, सी बाई ए, तो ये सी बाई ए के इक्वल आ जाएगा। एंड लास्ट में, लास्ट में आपको देखना है कांस्टेंट टर्म क्या है, माइनस अल्फा बीटा गामा, ठीक है, तो अल्फा बीटा गामा और माइनस साइन इसे डाल दो आप, और इसका एब्सोल्यूट टर्म यानी कांस्टेंट टर्म क्या है, डी बाई ए, तो ये आ जाएगा आपका माइनस डी बाई ए। तो ये हो जाएंगे आपके इंपॉर्टेंट रिलेशंस क्यूबिक के। इन चीज़ों को अगर आप फिर से लिखें, है ना, तो आपको देखो इस तरीके से लिख लेना है इसमें, सम ऑफ zeroes कहते हैं इसे, है ना, सम ऑफ zeroes. और अगेन वो ध्यान रखना ना, coefficient of x square upon में आ जाएगा ये सम ऑफ zeroes, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, alpha beta beta gamma gamma alpha, इसे कहते हैं sum of zeroes, sum of zeroes taken two at a time, taken two at a time, एक बार में दो दो अपन ऐड कर रहे हैं ना, ठीक है। And lastly alpha beta gamma, है ना, ये क्या हो जाएगा आप, अच्छा इसमें फॉर्मूला लिखा नहीं क्या मैंने, इस चीज़ को थोड़ा सा शिफ्ट कर दूँ, ठीक है, यहाँ लिखो क्या आ जाएगा, C divide by A, done. अच्छा अल्फा बीटा गामा कितना आ जाएगा, माइनस डी अपॉन में ए, और इसे क्या कहते हैं अपन, इसे कहते हैं हम प्रोडक्ट ऑफ zeroes, ध्यान रखिए प्रोडक्ट ऑफ zeroes, डन। यहाँ तक आपके पूरे क्यूबिक का पार्ट कंप्लीट हो जाता है। So next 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 next, अब देखो इस पे हम करते हैं कुछ एग्जाम्पल, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर टू क्या दिया हुआ है, आपको zeroes फाइंड आउट करना है x square plus seven x plus ten and verify करना है इसका relationship between zeroes and coefficients, ठीक है। यहाँ पे दो चीज़ें मैं आपको काम की बताऊंगा। सबसे पहले तो आप इसे फैक्टराइज करना आपको आता होगा, x square plus seven x plus ten दे रखा है, फैक्टराइज करोगे एक्स का स्क्वायर और यहाँ पे लिखोगे टेन, दो पार्ट में ब्रेक करोगे, ऐसे करोगे कि जोड़ने पे सात आए और मल्टीप्लाई करने पे पहला वाला इंटू लास्ट वाला, यानी जोड़ने पे सात आना चाहिए, ठीक है, जोड़ने पे कितना आना चाहिए, सात, ठीक है, तो p प्लस क्यू जो है सेवन आना चाहिए और इनको इंटू करने पे जो है दस आना चाहिए, ठीक है। तो फाइव एक्स और टू एक्स लिखो यहाँ पे, five x plus two x. अब इनको ले लो आप कॉमन, ठीक है, है ना, कॉमन जब आप लेंगे, ठीक है, zeroes निकालने के टाइम पे, ठीक है, क्या करना है यहाँ पे, दोनों में से x निकाल लो। जब x निकल जाएगा तो ये आ जाएगा x प्लस फाइव और यहाँ पे जो दोनों में कॉमन है क्या आ रहा है टू, तो ये आ जाएगा आपके ना आपका x plus five is equal to zero. अब लास्ट में इन दोनों पार्ट में जब आप फिर से कॉमन लेंगे तो x प्लस फाइव दोनों में है और ये दोनों में क्या आ जाएगा यहाँ पे x plus two is equal to zero, ठीक है। अब इसके दो रूट्स आ गए, x is equal to minus five और x is equal to minus two. कैसे आएंगे, आप दोनों को individually is equal to zero put करके देख लेना, ठीक है। तो इनमें से जो एक रूट आएगा, जो एक रूट आएगा इसे अपन कहेंगे अल्फा और इसे कहेंगे हम इज इक्वल टू बीटा। तो नेक्स्ट आपका अल्फा और बीटा आ गए, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट में क्या करना, वेरीफाई करना रिलेशनशिप। रिलेशनशिप वेरीफाई करने के लिए alpha plus beta is equal to minus b by जो फॉर्मूला पढ़ा था, बस वहाँ पे वैल्यूज रख चुका हूँ। अल्फा की जगह माइनस पाँच प्लस बीटा की जगह पे माइनस दो इज इक्वल टू माइनस, और बी कितना हमारा सेवन है ना, तो यहाँ पर रख दो सेवन, ठीक है, और ए कितना है वन, तो minus seven by one, minus five और plus minus minus two is equal to minus seven, तो ये आ जाएगा minus seven is equal to minus seven. ये पहला पार्ट वेरीफाई हो गया। एंड सेकेंड, जब आप alpha into beta is equal to c by a लिखोगे तो अल्फा कितना है इसमें माइनस फाइव और बीटा कितना है माइनस टू और सी कितना है आपका, सी देखो यहाँ पे आपको मिल जाएगा दस, तो यहाँ सी की जगह रख दो टेन अपॉन में ए की जगह one, minus into minus plus five two ज़ा टेन, तो ten is equal to ten आ गया, ये भी हो गया आपका वेरीफाई। क्लियर। नेक्स्ट अपन देखते हैं एग्जाम्पल नंबर थर्ड। तीसरा एग्जाम्पल जीरो फाइंड आउट करना है एक्स स्क्वायर माइनस थ्री का, है ना। ये आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि देखो ये ऐसा क्वेश्चन है जिसके अंदर एक्स स्क्वायर के बाद कांस्टेंट टर्म नहीं है, है ना, डायरेक्टली इसमें, सॉरी एक्स का कोफिशिएंट नहीं ना, एक्स वाला टर्म नहीं है, डायरेक्टली क्या है आपने वो कांस्टेंट टर्म दिया हुआ है, ध्यान रखना, ठीक है। सॉल्व कैसे करना आपने वो चीज़ देखो। सॉल्व करने के लिए ले लिया अपन ने x square minus three is equal to zero. अब जब भी ऐसे क्वेश्चन आए ध्यान रखना कैसे करोगे, एक्स का स्क्वायर माइनस या जो भी नंबर है उसके ऊपर रूट लगा के उसका स्क्वायर करना। क्या होगा इससे, a square minus b square का फॉर्म बन रहा है। अब ए स्क्वायर माइनस
Well,
<laughs> A square minus B square मतलब क्या हो जाएगा, एक बार आपको इसे तोड़ दोगे एक्स प्लस रूट थ्री और एक बार आ जाएगा एक्स माइनस रूट थ्री। याद है ना एक फॉर्मूला पढ़ा था बचपन में, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर क्या आता है, एक बार प्लस में आएगा और एक बार माइनस में। तो जब भी दो नंबर का स्क्वायर माइनस हो रहा हो तो एक बार उसे प्लस करेंगे, एक बार माइनस करके मल्टीप्लाई करना होगा हमें, ठीक है। तो यहाँ से जब आप इज इक्वल टू जीरो करोगे तो एक्स इज इक्वल टू आएगा माइनस रूट थ्री और यहाँ से आएगा आपका x is equal to plus root three. एक आपका अल्फा है और दूसरा आपका बीटा है, अल्फा एंड बीटा। अब अगेन रिलेशनशिप जब वेरीफाई करोगे तो alpha plus beta is equal to minus B by A, alpha जगह रखो रूट थ्री, बीटा रख दो आप minus root three is equal to minus B तो इसमें है ही नहीं, जीरो है तो जीरो कर दो अपॉन में ए, तो देखो ये जीरो आ जाएगा और ये दोनों भी कट के कितना आएगा जीरो, तो ये वेरीफाई हो गया। जब अल्फा इंटू बीटा को जीरो करोगे, सॉरी सी बाई ए करेंगे आप, है ना, सी बाई ए, अल्फा कितना रूट थ्री, बीटा कितना minus root three is equal to C कितना आपका माइनस थ्री। देखो root three into root three कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, और ये माइनस साइन तो माइनस थ्री और ये भी माइनस थ्री आ गया, तो ये भी आपका वेरीफाई हो जाएगा, क्लियर। अब इसी तरीके से आपको सभी पॉलिनोमियल के zeroes निकालना है और रिलेशनशिप वेरीफाई करना है। लास्टली हमारे पास जो है एक question find a quadratic polynomial. अब ये क्वेश्चन है जिसके अंदर आपको पॉलिनोमियल बनाना है, है ना, आपको sumofroots और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स दिए हुए हैं। तो जैसे क्वेश्चन के अंदर लिखा है find a quadratic polynomial the sum and product of roots are minus three and two. तो ये आपका अल्फा प्लस बीटा दिया हुआ है और ये आपका अल्फा इंटू बीटा दिया हुआ है। देखो इसके लिए आपको कौन सा फॉर्मूला यूज करना है, ये फॉर्मूला यूज करना है के टाइम्स ऑफ एक्स का square minus alpha plus beta x plus alpha into beta. याद है ये हमने डिराइव किया था अभी भी, ठीक है। बस इसी के अंदर आपको वैल्यू रख देना है, तो के टाइम्स एक्स का square minus alpha plus beta की जगह पर रख दो माइनस तीन एक्स और अल्फा इंटू बीटा की जगह रख दो दो, तो ये क्या हो जाएगा आपका k times of x square minus minus plus three x और प्लस टू हो गया आपका। इतने आसानी से आप पॉलिनोमियल यहाँ पे फॉर्म कर लोगे, क्लियर। अब ये जो है नेक्स्ट जो लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, इस पूरे अपने लेक्चर का आखिरी सवाल है ये, ठीक है, आखिरी सवाल, ठीक है। देखो क्या बोला है, चेक करने बोला आपको ना, verify that three minus one and minus one by three are zeros of this polynomial और नॉट, ठीक है, आपको वेरीफाई करना है। देखो कैसे करेंगे, कैसे करेंगे, देखो ये करने के लिए zeroes है या नहीं यही चेक करना है, वो सब कुछ नहीं करना। तो zeroes कैसे मालूम पड़ेंगे है या नहीं, जब आप इसके अंदर इस पॉलिनोमियल के अंदर इसकी वैल्यू रखो और अगर ये जीरो आ जाए तो ये इसके zeroes हैं, और जीरो नहीं आया तो इसके zeroes नहीं होंगे, ठीक है। तो देखो पहला हमने रखा इसके अंदर पी ऑफ एक्स हमें गिवन है, ठीक है, Three x cube minus five x square minus eleven x minus three, ठीक है। अब जब हमने इसके अंदर क्या रखा, पी ऑफ थ्री रख दिया, तो थ्री इंटू थ्री का क्यूब माइनस फाइव इंटू है ना एक्स का स्क्वायर ना, तो ये हो जाएगा थ्री का square minus eleven into three minus three. अब चेक करो है ना, तो ट्वेंटी सेवन आ जाएगा थ्री का क्यूब, और ट्वेंटी सेवन थ्री से कितना आ जाएगा यहाँ पे एटी वन आ जाएगा। तो ये हो गया आपका एटी वन माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन फाइव से फोर्टी फाइव, तो eighty one minus forty five minus thirty three और माइनस थ्री। देखो ये कितना आ जाएगा आपका थ्री और थर्टी थर्टी सिक्स और थर्टी सिक्स और फोर्टी फाइव एटी वन आ जाएगा। एटी वन में से एटी वन कितना आ गया आपका जीरो आ गया, तो ये तो जीरो आ गया। नेक्स्ट चेक करो P of one minus one, अब रख दो माइनस वन, तो थ्री एक्स जगह आ जाएगा माइनस वन का क्यूब माइनस फाइव एक्स जगह माइनस वन का square and minus eleven into x जगह पे minus one and minus three. देखो माइनस वन का क्यूब कितना होगा माइनस वन, और माइनस वन इंटू थ्री कितना आ गया माइनस थ्री माइनस फाइव। अब माइनस वन का square plus one, one into five पाँच आ गया, माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा इलेवन वन इलेवन और माइनस थ्री। अब देखिए आंसर है ग्यारह में से पाँच गया छः, और छः में से तीन गया तीन, तीन में से तीन गया जीरो, तो आ गया पूरा पूरा जीरो। क्लियर। लास्ट वाला देखो आपका क्या है माइनस वन बाई थ्री रखना है, तो जहाँ जहाँ एक्स है दुनिया में वहाँ वहाँ माइनस वन बाई थ्री रख दो, तो थ्री एक्स का क्यूब यानी माइनस वन बाई थ्री का क्यूब, फिर क्या है माइनस फाइव एक्स का स्क्वायर यानी माइनस वन बाई थ्री का स्क्वायर, फिर क्या है यहाँ पे minus eleven into minus one by three and last का यहाँ पे माइनस थ्री। जब आप सॉल्व करोगे तो three times of minus one का क्यूब माइनस वन रहेगा और थ्री का क्यूब हो जाएगा ट्वेंटी सेवन माइनस फाइव। अब माइनस वन का स्क्वायर हो जाएगा आपका प्लस वन और थ्री का स्क्वायर हो जाएगा नाइन माइनस, अच्छा माइनस इंटू माइनस क्या हो जाएगा प्लस इलेवन वन से इलेवन और अपॉन में क्या आ गया थ्री और माइनस में यहाँ पे क्या है थ्री। देखो और ये कट के जो है आपका नाइन हो जाएगा, है ना, दिख रहा होगा आपको, ये कट के आपका नाइन हो जाएगा। अब देखो इसका भी डिनोमिनेटर नाइन है, इसका भी डिनोमिनेटर नाइन है, तो इसको आप ऐसे सब्ट्रैक्ट कर लेना। क्या लिखा हुआ है ये माइनस वन माइनस फाइव और अपॉन में दोनों क्या आ जाएगा नाइन, और उसके बाद क्या है plus eleven by three minus three minus three. देखो माइनस एक माइनस पाँच कितना आ जाएगा माइनस सिक्स बाई नाइन, ठीक है माइनस सिक्स बाई नाइन है, तो इस चीज़ को यहाँ लेके चलते हैं, ठीक माइनस सिक्स बाई नाइन और प्लस क्या है इलेवन बाई थ्री और माइनस क्या करना है थ्री करना है। अब देखो ये काट, ये कट जाएगा, काटे उसको टू और थ्री आ जाएगा, टू बाई थ्री, थ्री के टेबल से थ्री टू जा थ्री थ्री जा, तो minus two by three plus eleven by three minus three. अब देखो इनका डिनोमिनेटर सेम है, है ना, तो ग्यारह माइनस दो कितना आ जाएगा नाइन बाई थ्री और माइनस थ्री करना है आपको, नाइन बाई थ्री कितना आ जाएगा थ्री और थ्री माइनस थ्री की वैल्यू कितनी आ गई जीरो।
तो थ्री रखने पे भी जीरो आया है, माइनस वन रखने पे भी जीरो आ रहा है, और माइनस वन बाई थ्री रखने पे भी जीरो आ रहा है। मतलब ये तीनों के तीनों ही इस पॉलिनोमियल के zeroes होंगे। क्लियर है? ओके, चलो तो आज के लेक्चर में हम सिर्फ इतना ही करने वाले हैं, ठीक है। आज इसके बाद जो आपका रिलेशनशिप वाला पूरा का पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए, relationship between zeros and coefficients of polynomial. इसके बाद जो है एक्सरसाइज 2.2 आपको खुद से अटेम्प्ट करना है, ठीक है। एक बार अटेम्प्ट करना, ट्राई करना है, क्वेश्चन आपसे सॉल्व हो जाए, अगर हो जाते हैं तो ठीक है, ठीक है, और नहीं होते हैं तो भी कोई इश्यू नहीं है, आप जो है लेक्चर का सोल्यूशन देख लेना, ठीक है ना। फिर नेक्स्ट लेक्चर टिल दैट आप पढ़ाई करते रहना, ऑल द बेस्ट।